Hello, hi students, welcome to Vinayak Believers classes. So students, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आवरण के सामाजिक महत्व और आपके मनोवैज्ञानिक जो सिद्धांत होते हैं। तो हम इसका पढ़ेंगे, इस टॉपिक को करेंगे और फिर हम देखेंगे आगे इस टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक आवरण जो है आपके apparel जिसको बोला जाता है, apparel के social जो इम्पोर्टेंस है उसकी क्या है और आपके इसकी psychological क्या है, ठीक है। So let's start the topic. Okay, चलिए, ओके, आवरण के सामाजिक व मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। देखिए सामाजिक सिद्धांत जो हैं आप देख रहे होंगे यहाँ पर सामाजिक सिद्धांत लिखा है, लेकिन आगे मैंने इसके कुछ नहीं लिखा, तो क्योंकि मैं इसको आपको समझा दूंगी, इसमें ज़्यादा कुछ समझने वाला नहीं है। देखिए इसमें क्या है, आवरण का सामाजिक सिद्धांत क्या होता है। देखिए मोस्टली क्या करते हैं हम लोग जब घर से बाहर निकलते हैं, जो सामाजिक सिद्धांत है, सबसे पहला जो अट्रैक्शन है वो क्या होता है, सबसे पहला जो प्रभाव है लोगों पर किसका पड़ता है, वो हमारे जो हमने भी पहना होता है, हमारे ड्रेस का, हमारे परिधान का प्रभाव सबसे पहले लोगों पर पड़ता है, ठीक है। हम क्या पहनते हैं, कैसा पहनते हैं, वो सब चीज़ डिपेंड करती है कि आपको सामने वाला जो है सोशली आपको किस नज़रिए से देख रहा है, आपका व्यक्तित्व कैसा दिखा रहा है, जो आपने ड्रेस पहना है, जो आपने परिधान पहना है, वो सामने वाले को किस तरह का प्रभाव डाल रही है और उसमें आपका व्यक्तित्व कैसा नज़र आ रहा है। सामाजिक रूप से लोग आपके व्यक्तित्व को पहचानते हैं किससे, परिधान से, कपड़ों से, ठीक है। अब क्या होता है, जो अगर हम सामाजिक रूप से समझें इस चीज़ को, तो सबसे पहला जो एलिमेंट होता है किसी की भी वैल्यू को जानने का, प्रभावित करने का, वो होता है आपके परिधान, ठीक है, व्यक्ति का परिधान। और व्यक्ति का जो परिधान है वो व्यक्तित्व विकास के लिए अधिक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि आपके व्यक्तित्व, जो आपका परिधान है वो ही आपका व्यक्तित्व डिसाइड करता है और सामाजिक स्वीकृति जो होती है वो व्यक्तित्व के विकास में ज़्यादा महत्वपूर्ण कारक होती है, क्योंकि आप जो डाल रहे हैं, जो भी आप परिधान यूज़ कर रहे हैं, पहन रहे हैं, वो अगर आप घर से बाहर पहन कर निकलते हैं तो सबसे पहला प्रभाव ही आपके परिधान का पड़ता है सामने वाले पर। तो ये होता है आपके सामाजिक सिद्धांत। कभी-कभी क्या होता है, ब-, अ, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर किसी को परि-, आवरण का, परिधान का चयन करना आता ही हो, क्योंकि क्या करते हैं कुछ लोग, उनके पास पैसा बहुत होता है, लेकिन वो खुद के लिए, खुद से अगर ख़रीदना है तो वो खुद के लिए एक अच्छा परिधान नहीं खरीद सकते, पैसा भी लगा देते हैं, लेकिन वो ऐसा कुछ खरीद लेते हैं जो उन पर सूट नहीं करता, जो देखने वालों की आंखों को अच्छा नहीं लगता, जिसको सामाजिक रूप से स्वीकार नहीं किया जाता। सो, इस तरह का परिधान, और ऐसा होता कब है? ऐसा तब होता है जब कोई भी व्यक्ति को वस्त्र के विज्ञान से अनजान होता है, उसको वस्त्र विज्ञान की जानकारी नहीं होती है। सो हमने आप, आपने देखा होगा, हमने वस्त्र विज्ञान में ये पढ़ा भी है कि हमेशा जो परिधान का चयन है, जो ड्रेसेस का चयन है, आवरण का चयन है, वो आपको किसके अकॉर्डिंग करना चाहिए? आपके हाइट के अकॉर्डिंग, आपके हेल्थ के अकॉर्डिंग, आपके कॉम्प्लेक्शन के अकॉर्डिंग, आपके पर्सनैलिटी पर क्या सूट करेगा उसके अकॉर्डिंग हमें अपने परिधान को चूज़ करना चाहिए। उसके अलावा आपके इसमें चूज़ करने में हम सब कुछ देखते हैं, एज भी देखते हैं, वर्क भी देखते हैं, आपके सीज़न देखते हैं किस सीज़न के लिए हम खरीद रहे हैं, है ना। ये सब चीज़ें, कंफर्ट देखी जाती है, सब चीज़ें ये देखी जाती हैं, तभी खर, उस आवरण को हम खरीदते हैं। तो ये क्या होता है, सामाजिक महत्व होता है। तो ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं इसके अंदर मनोवैज्ञानिक सिद्धांत क्या है। ठीक है, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत के अंदर आपके क्या आ जाता है, आवरण की समस्या जो होती है वो मोस्टली क्या होती है, ज़्यादातर किस में होती है, वो आपके मनोवैज्ञानिक रूप से ज़्यादा मानी जाती है। तो मनोवैज्ञानिक रूप से ज़्यादा समस्या जो मानी जाती है, सो उसको किस कितने भागों में बांटा गया, उसको चार भागों में विभाजित किया गया है। ठीक है, चार भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें हम फर्स्ट देखते हैं मोडेस्टी सिद्धांत। मोडेस्टी सिद्धांत में क्या है, जो कुछ मनोवैज्ञानिक थे वो क्या मानते थे कि लोगों ने, मनुष्य ने कपड़ा पहनना क्यों शुरू किया, मनुष्य ने शरीर ढकने की इच्छा तब हुई मनुष्य को जब उसने शर्म का अनुभव किया। ये आप ध्यान रखिएगा, मोडेस्टी सिद्धांत में क्या कहा गया है कि मनुष्य की अपनी बॉडी को कवर करने की इच्छा कब हुई, जब उनको शर्म का अनुभव हुआ, मीन्स कि उनको शर्म महसूस हुई। तो कुछ मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं, और आपके जो कुछ मनोवैज्ञानिक बोलते हैं कि मोडेस्टी के चलते मनुष्य ने क्या किया था, कपड़ा जो पहनना करना उसके बाद शुरू किया, क्योंकि उनको कपड़े पहनने की हैबिट हो गई थी। जैसे जैसे उन्होंने कपड़ा पहनना शुरू किया उनको कपड़े पहनने की हैबिट हो गई, इस वजह से मोडेस्टी सिद्धांत को कुछ मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं। ठीक है, सो बेसिकली इसके अंदर क्या चीज़ आती है कि आपके मोडेस्टी सिद्धांत में क्योंकि शर्म का अनुभव हुआ, तब आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट मेन चीज़ तो इसी के अंदर ये बताई जा रही है। मोडेस्टी सिद्धांत जो है एक क्या है, ये एक जो पॉपुलर या फेमस आप कह सकते हैं, या फिर जो वर्ड है ये बहुत ही ज़्यादा फेमस वर्ड है। हर इंसान जो है, कोई भी इंसान है, मनुष्य है, अपनी अपनी जाति के अकॉर्डिंग, अपने प्रदेश या देश के अकॉर्डिंग कपड़े पहनता है। बदलता भी, चेंजेस भी आते हैं समाज में, कौन कहाँ कब कैसा कपड़ा पहनता है वो कौन डिसाइड करता है, वो समाज के अकॉर्डिंग ही माना जाता है। देखिए छोटी सिटीज़ जो होती हैं, छोटी, वहाँ पर लोग आपने देखा है पूरे कवर कपड़े पहनते हैं, उनके वहाँ पर वैसा चलता है। मेट्रो सिटीज़ में अगर हम चले जाएं वहाँ पर कोई ध्यान नहीं देगा आपने क्या पहना, आप किसी भी तरह का कपड़ा पहन सकते हैं, उनके अकॉर्डिंग आपको ऐसा नहीं है कि वहाँ जो भी मतलब ट्रेंड चलता है उसके अकॉर्डिंग पहनते हैं। सो जो इंसान जहाँ पर रहता है, जिस भी कल्चर में रहता है, जिस भी राज्य में, देश में, जिस भी जगह पर रहता है, वहाँ पर जो सोसाइटी है जिस चीज़ को वो एक्सेप्ट कर रही है, सो इंसान उसी चीज़ को पहनता है। ठीक है, ओके, नाउ चलते हैं नेक्स्ट। मोडेस्टी के बाद आता है आपके इनमोडेस्टी सिद्धांत। इनमोडेस्टी सिद्धांत में क्या बोला जाता है? ये सिद्धांत कहता है अंगों को ढक कर दूसरों को आकर्षित करना। ठीक है, ये होता है इनमोडेस्टी सिद्धांत। क्योंकि कुछ मनोवैज्ञानिक क्या सोचते थे कि मोडेस्टी सिद्धांत जो है शर्म का नतीजा शर्म का नतीजा नहीं है, बल्कि उसका कारण ये है कि कपड़े पहनने से वह अपने शरीर को कवर नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपने शरीर को कवर करके वो क्या करते हैं, दूसरों को आकर्षित करने की कोशिश कर रहे हैं। सो इस सिद्धांत को, इस सिद्धांत का मानना ये है कि दूसरों को आकर्षित करना, इसीलिए मनुष्य ने कपड़े पहनना शुरू किया। ठीक है, सो ये एक सिंपल सी बात है। और उसके अलावा आपके थर्ड में आ जाता है सुरक्षा का सिद्धांत। सुरक्षा के सिद्धांत के अंदर देखिए अपने शरीर की सुरक्षा करना ही आवरण का उद्देश्य है। सो ये सिद्धांत का नाम से ही समझ में आ रहा है, ये सिद्धांत क्या मानता है। कुछ मनोवैज्ञानिक ने बोला कि जब शरीर की सुरक्षा करना ही आवरण का उद्देश्य माना गया, क्योंकि बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो इस बात को मानने से इनकार करेंगे कि अपने शरीर को बचाना मनुष्य के कपड़े धारण की करने, कपड़े धारण जो मनुष्य ने किए, मतलब कि जो लोगों ने कपड़े पहनना शुरू किया वो उन्होंने क्यों शुरू किया, क्योंकि उनको अपने शरीर की सुरक्षा करनी थी। ठीक है, उनको अपने शरीर की सुरक्षा करनी थी, इसीलिए उन्होंने कपड़ा पहनना शुरू किया। सो उनके पास अपने शरीर को बचाने का एक यही उपाय था। ठीक है, पहले क्या करते थे, अपनी सुरक्षा के लिए वो पेड़ पौधों के पत्ते डालते थे, आपने देखा भी होगा पुराने टाइम में। और जानवर जो थे, जानवरों की खाल को ओढ़कर ठंडी गर्मी जो भी है अपना बचाव करते थे। सो मनोवैज्ञानिक मानते थे कि सुरक्षा करना ही उनका उद्देश्य था। स्टूडेंट्स, आप ये सिद्धांत जो मैं करवा रही हूँ, सिद्धांत के अंदर बेसिक जो मेन चीज़ है कि किस सिद्धांत का क्या मीनिंग है, क्या मतलब है, मनोवैज्ञानिकों ने इस सिद्धांत को क्यों ये बोला, तो ये आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट चीज़ इसी के अंदर ये है। और आपको ये ध्यान रखना है कि मनोवैज्ञानिक जो सिद्धांत है वो कितने हैं, चार हैं, मोडेस्टी है, इनमोडेस्टी है, आपकी सुरक्षा का सिद्धांत है, और आपके लास्ट में आ रहा है सजावट का सिद्धांत। सजावट का सिद्धांत से क्या मतलब है, शरीर पर ज़रूरत के अलावा, ठीक है, शरीर पर ज़रूरत के अलावा जो भी हम पहनते हैं, मतलब कि हमने ड्रेस पहना, ड्रेस के साथ हम जो भी एसेसरी पहन रहे हैं उस ड्रेस को अच्छा दिखाने के लिए, या उसके अलावा हम जैसे कोई भी ड्रेस पहना उसके साथ कैप लगाया मैचिंग का, है ना, बेल्ट लगाया, या कुछ भी आपने ग्लव्स पहना मैचिंग का, कुछ भी पहना, तो वो सब चीज़ें जो होती है वो सजावट का सिद्धांत के अंदर आ जाती हैं। लोग नॉर्मली लोग क्या मानते हैं, ऐसा आमतौर पर माना जाता है कि मनुष्य की इच्छा जो होती है अपने आप को ऑब्वियसली सजाने संवारने की होती है, जिस वजह से वो क्या करता है, कपड़ा पहनता है और उसके साथ मैचिंग की क्या करेगा, वो सामग्री भी इस्तेमाल करेगा सजावट के लिए। तो कपड़े क्या करते हैं, व्यक्ति जो भी जाने अनजाने व्यक्ति को सबसे पहले को किसकी तरफ आकर्षित होते हैं, कपड़े जो होते हैं हमारे वो दूसरों को आकर्षित करते हैं। ज्वेलरी जो होती है वो आकर्षित करती है। होता है ना कि जब भी घर से बाहर जाना है, कहीं भी जाना है, सो हम ये देखते हैं कि हम क्या पहने जो सामने वाले को देखने में अच्छा लगे, जिसमें हम अच्छे लगें, तो ये सब चीज़ें होती हैं, ठीक है। और सजावट के लिए उसके ऊपर भी अच्छा अच्छा कुछ डालते हैं, ज्वेलरी डालते हैं, मैचिंग का कुछ डालते हैं, तो ये सजावट का सिद्धांत के अंदर आ जाता है, ठीक है। ओके सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का टॉपिक, ठीक है, जिसमें आपके आता है सामाजिक सिद्धांत, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। सो मनोवैज्ञानिक सिद्धांत थोड़ा इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, एक दो बार वीडियो देखेंगे आपको वैसे ही याद हो जाएगा ये। सो आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you so much for watching my video, और पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। God bless you all, bye.